नमस्कार दोस्तों, यहाँ पर इस वीडियो में कंप्लीट यहाँ पर जानकारी देने वाला हूँ कि आखिरकार फेल स्टूडेंट बीएड के फर्स्ट ईयर सेकंड ईयर के फेल स्टूडेंट को यहाँ पर जो है वो क्या प्रोसेस है, उनका क्या कर सकते हैं, क्या वो फेल हो चुके हैं या फिर वो कितने पेपर देना होगा, उनको एक ही पेपर देना होगा जिसमें फेल हुए या फिर सभी पेपर देना होगा। कंप्लीट जानकारी, साथ में रेवोल्यूशन का रिजल्ट और एक्स स्टूडेंट का फॉर्म कौन फिल कर सकता है उसके बारे में भी आप पर जानकारी देने वाला हूं। तो कंप्लीट वीडियो को जरूर देखिएगा, वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना अगर नए हो चैनल पर। तो चलिए बात करते हैं यहाँ पर, जैसा कि आपको पता ही होगा यहाँ पर अभी बीएड सेकंड ईयर के भी फॉर्म यहाँ पर स्टार्ट हो चुके हैं। तो बात यहाँ पर ये आ रही है कि आखिरकार जो है वो काफ़ी स्टूडेंट ऐसे हैं जिनका एक सब्जेक्ट यहाँ पर पास नहीं होने की वजह से उनके पास में रिजल्ट में फेल यहाँ पर शो कर रहा है, बट यहाँ पर एक सब्जेक्ट की वजह से फेल नहीं किया जाता। आखिरकार क्या प्रोसेस है उसका मैं आपको पूरी बताऊँगा। आपका अगर एक सब्जेक्ट फेल है तो दोस्तों आपको कहना चाहूँगा कि आप फेल नहीं हुए हो, आपका एक ही सब्जेक्ट का आपका पेपर लगेगा। ऐसा नहीं है कि आपका सभी सब्जेक्ट का आपका पेपर लगेगा, भले ही फर्स्ट ईयर का स्टूडेंट हो या सेकंड ईयर का हो, आपका एक ही पेपर का सब्जेक्ट लगेगा। बट आपका क्या तरीका है, सही तरीका क्या है, पेपर कैसे देंगे एक पेपर का, तो दोस्तों मैं आपको बताऊँ तो आपको एक्स स्टूडेंट का फॉर्म फिल करना होगा। एक्स स्टूडेंट का फॉर्म फिल करने के बाद में उसमें एक्स स्टूडेंट के फॉर्म जैसे फिल करते हो आपको एक ही सब्जेक्ट यहाँ पर देखने को मिलेगा। बट आप ये कहोगे कि सर हमने यहाँ पर जो नंबर कम आए थे हमारे सब्जेक्ट में तो हमने तो रेवोल्यूशन का फॉर्म लगाया हुआ है, तो अभी तक तो रिजल्ट नहीं आया, ना फर्स्ट ईयर का आया ना सेकंड ईयर का आया, तो हम कैसे फॉर्म फिल कर दे। तो आपको कहना चाहूँगा जब तक रेवोल्यूशन का रिजल्ट नहीं आता जब तक आप फॉर्म मत फिल कीजिएगा। आपको रेवोल्यूशन का रिजल्ट नहीं आने तक आपको जो है वेट करना है। रेवोल्यूशन का रिजल्ट आने के बाद में जो फाइनली यहाँ पर जो रिजल्ट आएगा कि आपके पास में क्या है, फेल शो कर रहा है रेवोल्यूशन में या फिर पास हो गए, पास हो गए तो अच्छी बात है, अगर फेल हो चुके तो आपको फिर एक्स स्टूडेंट का फॉर्म फिल करना है और उसमें आपको एक ही सब्जेक्ट यानी जो भी सब्जेक्ट में आपने फेल हुए हो वो ही सब्जेक्ट आपको देना होगा। और एक्स स्टूडेंट का अगर फॉर्म फिल करते हो तो आपको रेगुलर कॉलेज में आपको एडमिशन फ़ीस भी जमा कराने की ज़रूरत नहीं होती है, आपको केवल एग्जाम फॉर्म फिल करना होता है, एग्जाम फॉर्म को उसी कॉलेज में जमा कराना होता है। गाइस पूरी जानकारी आपको मैंने बता दी है। अगर यहाँ पर जो है वो बात करूँ अगर रेवोल्यूशन का जो रिजल्ट वो लगभग जो है बाद में आ जाएगा। अगर मैं बात करूँ रेवोल्यूशन का रिजल्ट तो रेवोल्यूशन का रिजल्ट आपका आ, मकर संक्रांति के बाद में 16 से 17 तारीख तक जो है वो देखने को मिल जाएगा। फिलहाल दोस्तों यही इन्फॉर्मेशन देना चाहता था कि आपको अगर फेल हो चुके हो तो आपको सभी सब्जेक्ट आप वापस से नहीं देना होगा, एडमिशन फीस जमा नहीं करानी होगी, एक्स स्टूडेंट का फॉर्म फिल करना होगा। कैसे फिल करें वो नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको वीडियो मिल जाएगा, एक्स स्टूडेंट का किस तरीके से फॉर्म फिल कर पाएंगे तो वो पूरा वीडियो मैंने बना दिया है, वीडियो की सहायता से फॉर्म फिल कर सकते हो। फिलहाल दोस्तों यही इन्फॉर्मेशन देना चाहता था। I hope आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा हो तो नीचे कमेंट बॉक्स कमेंट करें, साथ में वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब कर ले। फिर मिलता है ऐसे वीडियो में, जब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।